तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आशा है कि आप लोग ठीक ही होंगे। तो स्वागत है आपका एक न्यू वीडियो में, और ये भी जो एक इशिकाई वीडियो रहने वाली है। लेकिन वीडियो में आगे जाने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और साथ ही यहाँ पे नीचे comment कर दीजिएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगती है, क्योंकि आपका एक comment मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है और भी ऐसी नई नई वीडियो बनाने के लिए। तो ये मेरी आपसे हाथ जोड़ के विनती कि प्लीज़ आप लोग मेरे लिए फोर्टी comment कर दीजिएगा, ताकि मैं आपके लिए अगला एपिसोड जल्दी लेके आऊँ। इस वीडियो के अंदर मैं फर्स्ट एपिसोड और सेकंड एपिसोड को साथ में जो है एक्सप्लेन करने वाला हूँ। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आपकी जो है वीडियो को। वीडियो के स्टार्टिंग में हमें बताया जाता है यहाँ पे जो है हीरोज के बारे में कि जो हीरोज होते हैं वो जो है दुनिया को जाते हैं, लेकिन उनका अंत बिल्कुल सेम होता है कि उनका जो पार्टी का मेंबर होता है वो जो होता है उनको धोखा दे देता है। यहीं पे जो हमारा हीरो होता है वो भी जो होता है यहाँ पे मर रहा होता है और ये बोलता है कि नेक्स्ट टाइम अगर मैं यहाँ पे रीबॉर्न होता हूँ तो मैं यहाँ पे पीस वाली जिंदगी जीना चाहता हूँ। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि यहाँ पे कुछ टाइम बीत जाता है और यहाँ पे इस हीरोज का जो है रीबॉर्न हो चुका होता है और ये जो होता है यहाँ पे उठ जाता है। तब इसका भाई आता है और ये बोलता है कि तुम्हें फादर ने बुलाया। फिर नेक्स्ट सीन में ये दोनों भाई अपने फादर के पास जा रहे होते हैं और फिर ये अपने फादर के पास पहुंच जाते हैं। यहाँ पे जो इसके फादर होते हैं ये बोलते हैं कि यहाँ पे कि तुम जब पैदा हुए तभी जो तुम थे एक लेवल पे थे और अभी तक भी जो है तुम एक ही लेवल पे हो, तुम्हारा जो लेवल है वो जो है बिल्कुल भी नहीं बढ़ा, तुम सही में बहुत ज़्यादा बेकार बंदे हो। और यहाँ पे जब तुम्हारी ब्लेसिंग को चेक किया गया तो हमें पता चला कि तुम्हारे पास कोई ब्लेसिंग भी नहीं है, तो तुम जो हमारी जो कंट्री है उसके लिए किसी काम के नहीं हो और हमारी फैमिली के लिए भी काम के नहीं हो, इसलिए तुम्हें मैं अपनी फैमिली से निकालता हूँ। जिसके बाद यहाँ पे जो ये बंदा होता है ये चला जाता है बाहर की तरफ। जिसके बाद हम देखते हैं कि एनल बाहर आ जाता है और ये बोलता है कोई बात नहीं, मैं यहाँ पे जाऊंगा और यहाँ पे जो पीस लाइफ है उसे जो है फाइंड आउट करूंगा। और ये जो होता है यहाँ पे आगे की तरफ जा रहा होता है और ये जो होता है बहुत दूर यहाँ पे जो है आ जाता है। तभी इसको यहाँ पे एक लड़की यहाँ पे भेड़ियों से लड़ाई कर रही होती है और यहाँ पे जो भेड़िए होते हैं वो जो होता है दोबारा दोबारा यहाँ पे जो है बन जाते हैं। जिसके बाद ये समझ जाती है कि यहाँ पे ये इनको नहीं हरा पाएगी। फिर यहाँ पे एलिसिया को बोलती कि आप यहाँ से भाग जाइए। जिसके बाद यहाँ पे एलिसिया बोलती कि नहीं, मैं तुम्हें छोड़ के नहीं जाऊंगी। यहीं पे एलन इनको देख रहा होता है, तभी इसको याद आता है कि कैसे एलिसिया ने इसकी जो है हेल्प की थी। और हमें एक पास का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे सभी लोग जो एलिस होता है उसका जो है मजाक उड़ा रहे होते हैं। तभी जो एलिसिया होती है वो जो होती है इनके बातों का विरोध करती है। जिसके बाद यहाँ पे एलिस बोलता है कि मुझे भी इसकी जो हेल्प है वो करनी पड़ेगी। वैसे तो मैं यहाँ पे अपनी पावर का जो इस्तेमाल है वो नहीं करना चाहता, लेकिन यहाँ पे कोई बंदा खतरे में है जिसने मेरी जान बचाई थी तो मुझे इसकी हेल्प करनी पड़ेगी। यहीं पे हम देखते हैं कि जो लड़की होती है वो जो होती है यहाँ पे नीचे गिर रही होती है। तभी यहाँ पे ये बोलता है कि मुझे जाना ही पड़ेगा और ये जो होता है यहाँ पे बहुत तेजी से भागता है। यहीं पे वुल्फ जो होते हैं हमला करने वाले होते हैं। यहाँ पे जो एलिसिया होती है वो भी जो है यहाँ पे बचाने के लिए आ जाती है उस लड़की को। और तभी हम देखते हैं कि यहाँ पे जो एलिस होता है वो जो होता है बीच में आ जाता है और इनको जो है रोक लेता है। जिसके बाद यहाँ पे एलिस को पता लगता है कि यहाँ पे जो वुल्फ है वो जो है असल में क्लोन है, इनको कितने मारो ये मरने वाले नहीं है, लेकिन अगर मैं इनके कोर खत्म कर दूं तो यहाँ पे ये जो है मर जाएंगे। फिर नेक्स्ट सीन में जो एलिस होता है वो ऐसा ही करता है। यहाँ पे ये जो होता है मैजिक का इस्तेमाल करता है और यहाँ पे सही वुल्फ को एक साथी जो होता है ये मार देता है। जिसके बाद एलिस यहाँ पहुंच जाता है एलिसिया के पास और ये बोलता है कि तुम ठीक तो हो ना।
जिसके बाद एलिस जो होता है यहाँ पे लड़की को जो है हील कर देता है और साथ में जिसका कवच होता है वो भी जो होता है हील हो जाता है। फिर लड़की जो है होश में आ जाती है और ये एलिस का शुक्रिया करती है। तब यहाँ पे जो एलिसा होती है ये बोलती है लेकिन तुम्हारे पास इतनी पावर कहाँ से आ गई एलिस? तो एलिस बोलता है कि छोड़ो इन बातों को। यहाँ पे एलिस अपने मन के अंदर बोल रहा होता है कि आखिरकार मैं इनको कैसे बताऊँ कि ये पावर मुझे जो है पिछली जिंदगी से मिली है। तब यहाँ पे जो एलिस होता है ये बोलते है कि वैसे लीजा तुम जो एक प्रिंसेस हो और तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? जिसके बाद लीजा बोलते कि असल में हमें जो है यहाँ पे जो भविष्यवाणी है वो जो हुई थी और यहाँ पे हमें उस भविष्यवाणी के हिसाब से ही चलना पड़ेगा, इसलिए मैं यहाँ पे उस भविष्यवाणी का जो पीछा है वो जो है कर रही हूँ। यहाँ पे हम लोग आगे जा ही रहे थे तभी यहाँ पे मॉन्स्टर जो है आगे उन्होंने जो हमारे ऊपर हमला कर दिया। तभी लीजा बोलती कि वैसे तुम क्या कर रहे हो यहाँ पे एलिस? तो एलिस बोलते कि हमें यहाँ पे जो है इस तरह से बात नहीं करनी चाहिए और ये जाता है और जो बग्गी होता है उसको जो है हील कर देता है अपने हीलिंग मैजिक की हेल्प से। जिसके बाद ये लोग यहाँ पे जो है जा रहे होते हैं आगे की तरफ और यहाँ पे जो लीजा होती है बोलती कि अच्छा तुम्हारी फैमिली ने तुम्हें जो है निकाल दिया है। यहाँ पे लीजा बोलती कि अगर तुम्हें बुरा ना लगे तो तुम हमारे साथ ट्रेवल कर सकते हो। तो यहाँ पे एलिस बोलता है ठीक है, लेकिन कहीं तुम मुझे अपने जो राजमहल है वहाँ पे तो नहीं ले जाओगी, कहीं तुम मेरा इस्तेमाल तो नहीं करना चाहती। तो यहाँ पे एलिसिया बोलती कि नहीं, हमारी दोस्ती सबसे ऊपर है। नेक्स्ट सीन में ये लोग यहाँ पे जो है एक विलेज के अंदर आ जाते हैं और यहाँ पे ये कहते हैं कि यहाँ पे जो बंदे हैं वो कहाँ पे हैं। तभी इनको यहाँ पे कुछ बंदे दिखाई देते हैं जो यहाँ पे घर के बाहर इकट्ठे हुए होते हैं। तभी यहाँ पे एक बंदा जो होता है अपने घर में से एक लड़की को यहाँ पे बाहर निकाल देता है और ये बोलता है कि मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी है। यहाँ पे जो लड़की होती है वो काफी गुस्सा हो जाती है। तभी हम देखते हैं एलिसिया यहाँ बोलती है कि अकीरा तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? तो यहाँ पे जो अकीरा होती है बोलती है कि आखिरकार तुम लोग कौन हो? तो यहाँ पे एलिसिया बोलती है कि क्या तुम मुझे भूल गई हो? मैं वही बंदी हूँ जिसने तुम्हें यहाँ पे खाना दिया था और यहाँ पे तुम्हें पूरा जो विलेज है वो भी जो घुमाया था। जिसके बाद अकीरा बोलती है कि मुझे माफ करना, असल में मुझे नाम याद रखने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। यहाँ पे जो एलिन होता है ये बोलता है कि आखिरकार ये कौन है? तो यहाँ पे जो एलिसिया होती है ये बोलती है कि असल में ये जो है यहाँ पे जो है हीरो है। एलिसिया बोलती है कि हमें इसकी जो है हेल्प करनी थोड़ी बहुत, ताकि ये यहाँ पे जो डार्कनेस है उसको जो है हरा पाए। फिर अकीरा बोलते कि मुझे भूख लगी है, चलो खाना खा के आते हैं। जिसके बाद ये लोग यहाँ पे जो है खाना खा रहे होते हैं। यहाँ पे जो अकीरा होती है बोलती है कि असल में मैं जो यहाँ पे ट्रैवल कर रही थी आसपास में, तभी मुझे यहाँ पे एक लड़की दिखाई दी और वो लड़की बहुत डरी हुई थी और वो जो है मेरे पास आई थी। उसने कहा था कि उसने एक जो है ड्रैगन देखा है जो उसको खाना चाहता है। इसे जानकारी पाने के लिए मैं विलेज चीफ के पास गई थी, लेकिन उसने मुझसे जो है बात करने के लिए मना कर दिया और मुझे जो है यहाँ पे बाहर निकाल दिया। यहीं पे एलिसिया बोलती है कि आखिरकार वो बच्चा कहाँ पे है? तो यहाँ पे अकीरा बोलती कि वो बच्चा यहाँ पे जो है एक गुफा के अंदर है, मैंने जो है उसको छुपा रखा है। अब मैं जा रही हूँ यहाँ पे जो ड्रैगन है उसको जो है मारने के लिए। जिसके बाद ये लोग बोलते कि ठीक है हम भी जो है तुम्हारी हेल्प करेंगे और ये लोग जो होते हैं इसकी हेल्प करने के लिए यहाँ पे चले जाते हैं। यहीं पे जो अकीरा होती है वो प्लान बना रही होती है और ये बोलती है कि जो ड्रैगन है वो पहाड़ के ऊपर रहता है, इसलिए मैं आगे से पहाड़ के ऊपर जाऊंगी और तुम लोग पीछे से आना यहाँ पे। तभी एलिस बोलता है कि कैसा रहेगा कि अगर मैं आगे से जाऊं और तुम लोग पीछे से आए। तभी जो अकीरा होती है बोलती है क्या तुम मुझे कम समझते हो? तो यहाँ पे एलिस बोलता है कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है। जिसके बाद यहाँ पे जो अकीरा होती है वो जो होती है जा रही होती है आगे की तरफ और ये जो होती है यहाँ पे पहाड़ पे जो है पहुंच जाती है और यहीं पे जो बंदे होते हैं वो भी जो होते हैं यहाँ पे पहाड़ के ऊपर चढ़ रहे होते हैं। यहीं पे हम अकीरा को देखते हैं जो यहाँ पर ड्रैगन के सामने पहुंच चुकी होती है और यहीं पे हम बाकी बंदों को देखते हैं जो यहाँ पहाड़ पे पहुंच चुके होते हैं। तभी इनको यहाँ पे जो एक बहुत बड़ी आग की जो लपटें होती हैं वो जो होते दिखाई देती हैं। और जिससे हमें पता लगता है कि यहाँ पे जो मॉन्स्टर है उसने जो है फाइटिंग करना स्टार्ट कर दिया है।
और
यहाँ पे अकीरा इसके हमले से बच रही होती है और जिसके अकीरा अपना जो मैजिक होता है उसका इस्तेमाल करती है मॉन्स्टर के ऊपर, लेकिन यहाँ पे जो मॉन्स्टर होता है उसको जो है कुछ भी नहीं होता इस हमले से। तभी ड्रैगन अकीरा को बोलता है क्या तुम खेलने आई हो, जिसके अकीरा यहाँ पे साइड में देखती है कि यहाँ पे वही बच्ची जो है पड़ी हुई है। यहाँ ड्रैगन बोलता है कि मैंने इसका इस्तेमाल किया था एक जो है चारे के रूप में, लगता है कि तुमने मेरा प्लान समझा नहीं अभी तक। असल में मुझे पता था कि यहाँ पे कोई ना कोई इसको बचाने के लिए आएगा, इसलिए मैंने इसे जानबूझ के छोड़ा था। असल में मुझे बंदों को खाना अच्छा नहीं लगता, उनकी जो चीख होती है वो ज़्यादा अच्छी लगती है। जिसके बाद यहाँ पे जो अकीरा होती है वो जो होती है बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और ये बोलती है कि मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। और ये जो होती है दोबारा से अपना जो मैजिक होता है उसका जो है इस्तेमाल करती है और ये बहुत तेजी से यहाँ पे जो है इसके ऊपर हमला करती है ड्रैगन के ऊपर, लेकिन यहाँ पे जो ड्रैगन होता है उसे जो है कुछ भी नहीं होता। तभी जो ड्रैगन होता है वो अपनी पूंछ से हमला कर देता है अकीरा के ऊपर और यहाँ पे जो अकीरा होती है वो बहुत तेजी से यहाँ पे जो है नीचे गिर जाती है। जिसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे जो ड्रैगन होता है वो अकीरा के ऊपर हमला करने वाला होता है, लेकिन तभी जो एलिस होता है वो जो होता है यहाँ पे आ जाता है और इसका जो पंख होता है उसको जो है यहाँ पे काट देता है। यहीं पे जो लीजा होती है वो जो होती है अकीरा को यहाँ पे जो है हील कर रही होती है और यहाँ पे ये लोग जो होते हैं ड्रैगन से फाइटिंग कर रहे होते हैं। यहीं पे जो ड्रैगन होता है वो इनके ऊपर हमला कर देता है। तभी जो एलिस होता है ये बोलता है कि तुम अकीरा का ध्यान रखो, और जिसके बाद यहाँ पे एलिस लड़ने के लिए चला जाता है और सीधा ड्रैगन के ऊपर यहाँ पे जो है हमला कर देता है और यहाँ पे जो ड्रैगन होता है उसको जो है काफी ज्यादा चोट लग जाती है और जो ड्रैगन होता है वो जो होता है पहाड़ से टकरा जाता है और यहाँ पे जो पहाड़ होता है वो जो होता है टूटने लग जाता है। तभी ड्रैगन यहाँ पे इनके ऊपर जो है हमला कर देता है, लेकिन जो सोजा लड़की होती है वो जो होती है यहाँ पे बच्ची को बचा लेती है। यहाँ पे जो एलिस होता है वो काफी गुस्सा हो जाता है और ये बोलता है कि अब मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, और ये जो होता है हमला कर देता है अपनी तलवार से। जिसके बाद एलिस यहाँ पे जो फिनिशिंग मूव होता है उसका जो है इस्तेमाल करता है और यहाँ पे हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ा जो धमाका होता है वो जो होता है हमें देखने को मिलता है और जिसके बाद जो ड्रैगन होता है वो जो होता है यहाँ पे पूरी तरह से खत्म हो जाता है। ड्रैगन मरने के बाद यहाँ पे सभी लोग काफी खुश हो जाते हैं। यहाँ पे जो एलिस होता है वो बोलता है कि मैं बहुत ज्यादा थक गया हूँ अब तो। जिसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे जो बच्ची होती है वो जो होती है हीरो के गले मिल रही होती है। जिसके बाद यहाँ पे जो एलिस होता है ये बोलता है कि मैं कभी जो है ये नहीं करना चाहता था, मैंने आज जो है यहाँ पे हेल्प की है जो यहाँ पे हीरो है उसको जो है ड्रैगन को हराने में। मुझे नहीं लगता कि इसके बाद मेरी जो जिंदगी है वो जो है अब शांति भरी रहने वाली है। लेकिन फिर भी जब भी मैं यहाँ पे किसी बंदे को देखूंगा कि वो मुसीबत में है और भले ही वो मेरा अपना हो चाहे ना हो, मैं जो उसकी हेल्प करूंगा। मुझे जो है सबकी हेल्प जो है अब करनी है। यहाँ पे यहीं पे जो सीन होता है वो जो होता है चेंज हो जाता है और हम देखते हैं यहाँ पे यहाँ पे जो एलिस होता है वो जो होता है अपनी आंखें खोल देता है और जिसके बाद एलिसिया बोलती है कि फाइनली तुम जो है उठ गए हो। तो यहाँ पे एलिस बोलते हैं कि मुझे माफ करना, मैं जो हूँ सो गया था। लीजा बोलती कि आखिरकार तुम माफी क्यों मांग रहे हो, तुमने यहाँ पे ड्रैगन से फाइटिंग की है और ड्रैगन से फाइटिंग करना कोई छोटी बात नहीं है। उसके बाद बंदा थक ही जाता है। जिसके बाद एलिस बोलता है कि वैसे जो बाकी बंदे हो कहाँ पे है, तो यहाँ पे एलिसिया बोलती कि बाकी बंदे उस साइड है। यहाँ पे अकीरा और जो टीना होती है वो दोनों यहाँ पे जो है प्रैक्टिस कर रही होती हैं। जिसके बाद यहाँ पे एलिजिया बोलती कि असल में अब तो तुम भी जान गए होगे। जिसके बाद ये हीलिंग मैजिक को याद करता है और ये बोलता है कि मुझे लगा था कि एक अफवाह है कि यहाँ पे कोई लेडी आती है और जो यहाँ पे जरूरतमंद बंदे होते हैं उनको जो है हील करती है, लेकिन मैं यहाँ पे तुम्हारे लिए खुश हूँ और तुम्हें यहाँ पे कोई दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें माफ़ी मांगने की कोई यहाँ पे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम यहाँ पे कोई सेंट हो या फिर यहाँ पे कोई प्रिंसेस हो, तुम मेरे लिए हमेशा एलिसिया ही रहोगी। जिसके बाद जो बंदे होते हैं वो जो होते हैं इनको बुला लेते हैं। फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि यहाँ पे जो टीना होती है बोलती है कि अगर तुम चाहो तो तुम्हारे साथ यहाँ पे जो है चल सकती हो। अकीरा बोलती कि मुझे माफ़ करना, असल में मुझे ज़्यादा बंदों के साथ काफ़ी दिक्कत होती है क्योंकि मैं हमेशा अकेले सफ़र करती हूँ और जब मेरा मन करता है तभी मैं सफ़र करती हूँ, बाकी टाइम मैं रुक जाती हूँ। फिर अकीरा यहाँ बच्ची को देखती है और ये बोलती है कि मैं इस बच्ची को अपने साथ ले जाऊंगी क्योंकि इसकी कोई फैमिली नहीं है, इसलिए मैं चाहती हूँ कि ये मेरे साथ चले क्योंकि मैं इसे यहाँ पे जो विलेज है उसको नहीं दे सकती। फिर अकीरा यहाँ पे एलिस को बोलती कि मुझे माफ़ करना तुम्हारी तलवार के लिए। तो यहाँ पे एलिस बोलता है कोई बात नहीं। जिसके अकीरा बोलती है कि वैसे मुझे नहीं लगता कि मैं यहाँ पे हीरो के लिए जो फिट हूँ, मुझे लगता है कि जो तलवार है ये जो है तुम जैसे किसी बंदे के पास होनी चाहिए थी। तो यहाँ पे एलिस बोलते हैं कि तुम ऐसा मत बोलो, तुम यहाँ पे असली हीरो हो, तुम्हारी वजह से ही मैं ड्रैगन को हरा पाया क्योंकि तुमने पहले ड्रैगन के साथ फाइटिंग कर ली थी जिसके कारण वो बहुत ज़्यादा थक गया था, जिसके बाद मैंने उसको बड़े आराम से हरा दिया। जिसके बाद एलिसिया बोलती कि तुम्हारा शुक्रिया। फिर नेक्स्ट में यहाँ पे एलिसिया जो होती है बोलती कि चलो मेरे साथ, जिसके बाद यहाँ पे बच्ची जो होती है इसके यहाँ चली जाती है। फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि यहाँ पे जो राजमहल होता है उसका सीन दिखाया जाता है और यहाँ पे एक बंदा बोल रहा होता है कि जो ड्रैगन है वो जो है हार चुका है, जिसके महाराज बोलते हैं लगता है कि ये उसी सेंत का काम है। तो यहाँ पे जो बंदा होता है ये बोलता है कि मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता। तभी इनका बेटा कहता है कि मैं जाता हूँ और उसको जो मार के आता हूँ। महाराज अपने बेटे को बोलते हैं कि तुम शांत हो जाओ और जिसके बाद इस बंदे को बोलते कि सबसे जरूरी बात यहाँ पे तुमने सेंत का पता लगाया कि आखिरकार वो जो है कहाँ पे जा रही है और साथ ही जो एल्फ है उसका पता लगाया था तुमने। जिसके बाद ये बंदा बोलता है कि अभी तक मुझे पता नहीं लगा है लेकिन मैं जल्दी ही पता लगा लूंगा। फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते कि यहाँ पे ये लोग जो होते हैं बग्गी में जा रहे होते हैं और यहीं पे जो एलिसिया होती है बोलती है कि मेरी जो फ्रेंड है वो जो है यहाँ पे रहती है और वो जो है एक यहाँ पे जो है ब्लैक स्मिथ है और मुझे लगता है कि वो आपके लिए एक नई तलवार बना देगी। यहाँ पे एलिस बोलता है कि मुझे लगा नहीं था कि मेरे बाउंड्री के पास यहाँ पे जो है इतना अच्छा कोई गांव रहता होगा। तो यहाँ पे जो टीना होती है बोलती कि उस गांव में यहाँ पे एक एल्फ रहती है जो बहुत ज़्यादा स्किल है। यहीं पे जो लीजा होती है ये बोलती कि मुझे माफ कर देना, मेरी वजह से तुम्हें यहाँ पे जो इन सब चीजों के बीच में पड़ना पड़ा। तो यहाँ पे एलिस बोलते है कि कोई बात नहीं। लीजा बोलती ठीक है अब से मैं तुमसे पूछ के काम करूंगी, अगर तुम यहाँ चलना चाहते हो तो तुम चल सकते हो वरना तुम यहाँ पे रहने देना। तो यहाँ पे एलिस बोलते कि नहीं मैं वहाँ चल सकता हूँ लेकिन मैं यहाँ पे कैपिटल के अंदर नहीं जाऊंगा। तो यहाँ पे लीजा बोलते कि तुम चिंता मत लो, मैंने फादर से पहले ही बात कर ली है तो यहाँ पे हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते कि यहाँ पे ये लोग जो होते हैं आग जला रहे होते हैं। यहाँ पे टीना बोलते कि हमें थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा आग जलाने के लिए। तभी यहाँ पे जो एलिन होता है वो जो होता है मैजिक का इस्तेमाल करता है और यहाँ पे जो है आग जला देता है। तभी एकदम से जो एलिसिया होती है यहाँ पे बैठी होती है लेकिन उसको नींद आ जाती है और ये जो होती है एली के जो पैर होता है उस पर जो है सो जाती है। लेकिन थोड़ी देर बाद ये जो होती है उठ जाती है। यहाँ पे टीना जो होती है बोलती है कि आप दोनों को देख के ऐसा लगता है कि आप दोनों की जो सगाई है वो जो है हो चुकी है। तो यहाँ पे जो एलिसिया होती है वो शर्मा जाती है। लेकिन हम थोड़ी देर बाद देखते हैं कि यहाँ पे एलिसिया जो होती है इसके साइड में सो जाती है, जिसके बाद यहाँ पे जो एली होता है ये बोलता है कि मैंने कोई सोचा भी नहीं था कि मैं ये काम जो है कर पाऊंगा। मुझे यहाँ पे इस समय को देख के उसी समय की याद आती है जब मैं पहली बार एलिसिया से मिला था। उस दिन भी इसी तरह तारों भरा जो आसमान था वो था। यहीं पे हम पास्ट के सीन को देखते हैं जहाँ पे जो एली होता है वो खड़ा होता है। तब एलिसिया इसके पास आ जाती है और ये बोलती है कि मेरा नाम एलिसिया है। फिर जिसके बाद सीन जो है प्रेजेंट का आता है। फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि ये लोग यहाँ पे जो है विलेज के अंदर पहुंच जाते हैं। यहाँ पे जो एली होता है ये बोलते हैं कि मैं सोचा भी नहीं था कि मेरे बाउंड्री के पास ऐसा कोई विलेज होगा। टीना बोलती कि यहाँ पे बहुत सारे जो मर्चेंट है वो भी जो है आते हैं। नेक्स्ट सीन में ये लोग यहाँ पे एलिसिया के दोस्त के पास पहुंच जाते हैं। यहाँ पे जो एली होता है वो देखता है कि दरवाजा खुला हुआ है, जिसके बाद ये लोग अंदर चले जाते हैं और यहाँ पे जो हथियार होते हैं उनको जो है देख रहे होते हैं। तभी यहाँ पे जो एलिसिया होती है वो जो होती है काफी डर जाती है। ये जो होती है अपने दोस्त को देख के यहाँ पे काफी डर रही होती है। तभी यहाँ पे जो टीना होती है वो उसके पास जाती है और ये बोलती है कि आप भूल गई क्या, ये जो हमेशा सो रही होती है इस तरह से। फिर टीना इसके पास जाती है और इसको जो हील कर रही होती है। यहाँ पे एलिट बोलते है क्या ये जो थक गई थी और सो गई थी। तो यहाँ पे टीना बोलती है कि हाँ ये जो हमेशा ब्रेक लेना भूल जाती है और यहाँ पे खाना खाने भूल जाती है और जिसके बाद ये थक जाती है और अपने आप नीचे गिर जाती है। जिसके बाद नोएला जो होती है यहाँ पे उठ जाती है और ये बोलती है कि मुझे काफी अच्छी नींद आई। फिर यहाँ पे इन दोनों को देखती है और ये बोलती है कि लड़का कौन है। जिसके बाद यहाँ पे टीना बोलती है कि इनका नाम एलिट है और ये जो है यहाँ पे प्रिंसेस के गार्ड है। जिसके बाद नोबेला बोलती है कि हाँ मुझे याद आया कि तुमने बताया था कि इसको जो है हथियार चाहिए। तो यहाँ पे एलिट बोलती है कि हाँ इसको जो है हथियार चाहिए। नोबेला बोलती है लेकिन मैं हथियार को नहीं मार सकती क्योंकि यहाँ पे मेरे पास पहले ही बहुत सारे तलवार के ऑर्डर आए हुए हैं और इसके पास तो पहले से ही तलवार है। तो यहाँ पे एलिन बोलता है लेकिन ये तलवार टूट चुकी है। जिसके नोबेला इस तलवार को देखती है और यहाँ पे चेक करने लग जाती है और ये बोलती है कि इस तलवार का यहाँ पे जो है बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया गया है, वो भी जो है इसकी लिमिट तक, इसकी वजह से ये तलवार यहाँ पे जो है मर चुकी है। जिसके बाद यहाँ पे नोबेला बोलती है कि जो मैंने कहा वो जो है तुम भूल जाओ और ये एलिन को बोलती कि मैं तुम्हें एक ऐसी तलवार बना कर दूंगी जो यहाँ पे डिवाइन जो वेपन है वो होगा और वो जो है बहुत ज्यादा अच्छा होगा, क्या तुम ऐसी तलवार लेना चाहते हो? और जो यहाँ पे हीरो की तलवार है उससे भी जो है बहुत अच्छी तलवार होगी वो। जिसके बाद यहाँ पे एलिन बोलते हैं कि मना करने की अब कोई रीजन नहीं है, मैं जो जरूर लूंगा उसको। फिर यहाँ पे नोबेला बोलते ठीक है सब कुछ सेटल हो गया है और ये जो होती है इन सभी को यहाँ पे जो है बाहर निकाल देती है और बोलते कि तुम लोग इंतजार करो। जिसके नोबेला यहाँ पे जो है दरवाजा बंद कर देती है और ये जो होती है यहाँ पे किसी को याद करने लग जाती है जो यहाँ पे काम कर रहा होता है और नोबेला उसको जो है देख रही होती है। नेक्स्ट सीन में जो एलिसिया होती है वो जो होती है नोबेला के बारे में सोच के काफी परेशान हो रही होती है और ये बोलती है कहीं वो कोई रिस्क भरा काम ना कर ले। फिर यहाँ पे टीना बोलती कि जब भी नोबेला यहाँ पे काम करती है वो जो है अपने आसपास किसी को भी भटकने नहीं देती, वो जैसे ही बंदों को भगा देती है। फिर यहाँ पे एलिन बोलता है ठीक है तुम मुझे यहाँ पे जो विलेज है वो दिखा दो। जिसके बाद ये लोग विलेज देखने के लिए चले जाते हैं। तभी हम देखते हैं कि एक लड़की इनके ऊपर नजर रख रही होती है और ये बोलती है कि मुझे रिपोर्ट देनी पड़ेगी। जिसके बाद हम उसी बंदे को देखते हैं और ये बोलते हैं कि अच्छा तुमने यहाँ पे जो सेन की कन्वर्सेशन है वो जो है सुनी थी है ना, लेकिन यहाँ पे जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिली थी उसके अकॉर्डिंग तो यहाँ पे जो एक ही कनेक्ट होना चाहिए था और वो भी जो एक लड़की है, लेकिन यहाँ पे ये लड़का कौन है मुझे इसकी इन्फॉर्मेशन निकालनी पड़ेगी। फिर नेक्स्ट में हम देखते हैं कि यहाँ पे शाम हो जाती है और यहाँ पे जो एलिन होता है वो जो होता है घर में बैठा होता है और ये बोलता है कि अब हमें क्या करना चाहिए। तो यहाँ पे टीना बोलती है कि अगर तुम्हारा टाइम है तुम यहाँ पे थोड़ा सा आराम कर लो, यहाँ पे एलिसिया बोलती है या फिर तुम जाके जो यहाँ पे एडवेंचर गिल है उसको जो है देख सकते हो। तो यहाँ पे ये बोलता है ठीक है मैं एडवेंचर गिल देखने जा रहा हूँ। फिर यहाँ पे एलिट जो होता है बाहर चला जाता है, जिसके बाद ये दोनों बैठे होते हैं। यहाँ पे जो टीना होती है बोलते है कि आप सही में श्योर है कि आप खुद ही जो है यहाँ पे ये सब चीजें करना चाहती हैं। एलिसिया बोलती है कि मुझे पता नहीं, लेकिन मैं यहाँ पे उसको जो है इस सब चीजों में इन्वॉल्व नहीं कर सकती हूँ। नेक्स्ट सीन में एलिन यहाँ पहुंच जाता है एडवेंचर गिल के अंदर और ये बोलता है कि मुझे इस ड्रैगन के बदले यहाँ जो है पैसे चाहिए। यहाँ पे जो लड़की होती है वो काफी शौक में आ जाती है और ये बोलती है कि आखिरकार ये ड्रैगन आपको कहाँ से मिला। और ये बोलती है कि मुझे अपने सीनियर है उनसे जो है बात करनी पड़ेगी और ये बात करने के लिए चली जाती है। तभी यहाँ पे ओल्ड मैन आ जाता है और ये बोलता है कि रुकिए आपके पास थोड़ा टाइम है क्या, क्योंकि आप जो है एक ड्रैगन का जो यहाँ बॉडी पार्ट है वो जो है लेके आए थे, इसका मतलब आपने जो उस ड्रैगन को मारा है। क्या आप मुझे यहाँ पे जानकारी दे सकते हैं कि आखिरकार आपने जो उस ड्रैगन को कैसे मारा है। एलिन जो होता है इनको यहाँ पे जो होता है घूर रहा होता है। इसके बाद ओल्ड मैन बोलते हैं कि मुझे माफ कीजिएगा, मेरा नाम यहाँ पे जो है हूटर है। वैसे आप जिस ड्रैगन को मार के लाए हैं मुझे लगता है कि आपकी जो हेल्प है वो जो हीरो ने की है। जिसके बाद ये बोलते हैं कि वैसे आपकी नजर सही है। तभी यहाँ पे लड़की आ जाती है और लड़की बोलती कि मेरा काम पूरा हो गया है। तभी हम देखते कि वो बंदे यहाँ से गायब हो जाते हैं और बोलते कि हम लोग फिर मिलेंगे। जिसके बाद नेक्स्ट मॉर्निंग का हम सीन को देखते हैं। ये लोग नोवेला घर पहुंच जाते हैं और यहाँ पे ये देखते कि नोवेला बेहोश पड़ी है। तो यहाँ पे अलिसिया फिर से जो है उसको हील करती है और नोवेला बोलती कि यहाँ पे तलवार जो है बन चुकी है, चलो अब जो है इसे टेस्ट किया जाए। जिसके बाद ये दोनों टेस्ट करने के लिए जंगल में जो है आ जाते हैं। यहाँ पे जो एलिट होता है ये बोलता है क्या तुम भी साथ में चलोगी। तो नोवेला बोलती है कि हाँ मैं भी देखना चाहती हूँ कि आखिरकार ये तलवार कैसे काम करती है। इसके बाद यहाँ पे एलिट बोलता है कि वैसे तुम यहाँ पे ब्लैक स्मिथी क्यों बनी। यहाँ पे नोवेला बोलती कि ये बात उन दिनों की है जब मैं यहाँ पे छोटी थी और जब मैं यहाँ पे इस विलेज में आई थी, लेकिन मुझे अपने विलेज के बारे में कुछ पता नहीं था और ना ही अपने पेरेंट्स में, और मैं बहुत थक गई थी और मैं बेहोश हो गई थी। तभी एक बंदा यहाँ पे आया और उसने जो है मुझे उठा लिया। उस बंदे का नाम यहाँ पे जो था वैसन था, लेकिन जो वैसन है वो काफी ज्यादा बेकार बंदा है। उसने मुझे यहाँ पे तलवार बनाने के बारे में कुछ भी नहीं सिखाया, लेकिन मैंने उसको जो है अपना मास्टर माना और यहाँ पे जो है सीख लिया। तभी एकदम से ये भावनाओं से बाहर आती है और ये बोलती है लेकिन आखिरकार मैं तुम्हें अपनी जो हिस्ट्री है वो क्यों बता रही हूँ, और ये शर्मा जाती है और यहाँ से जो है भाग जाती है। तभी ओल्ड मैन दोबारा आता है और ये बोलता है लगता है कि तुम हंटिंग के लिए जा रहे हो, चलो कोई बात नहीं, जब तुम वापस आओगे तो मैं जो है तुम्हारा इंतजार करूंगा और तुम मुझे प्लीज जो है बता देना सब कुछ। फिर नोवेला जो होती है यहाँ पे एलिट को जो है बुला लेती है, जिसके बाद यहाँ पे ये लोग जो होते हैं पहुंच जाते हैं और यहाँ पे जो मोस्टर होता है उसको जो है मार रहे होते हैं। मोस्टर मारने के बाद यहाँ पे ये जो होती है तलवार को चेक करती है नोवेला और यहाँ पे ये देखती है कि जो तलवार है उसका जो है बिल्कुल ठीक से इस्तेमाल किया गया है। नोवेला बोलती है कि तुमने तलवार का काफी अच्छा इस्तेमाल किया है, तुम्हें तलवार के ऊपर एक खरोच भी नहीं आने दी। जिसके बाद ये बोलते कि चलो आगे चलते हैं। फिर ये लोग जो होते हैं आगे की तरफ जा रहे होते हैं, लेकिन यहाँ पे काफी धुंध होती है, जिसके बाद यहाँ पे जो एलिन होता है वो अपनी तलवार से धुंध को साफ कर देता है। तभी यहाँ पे एक बड़ा मॉन्स्टर दिखाई देता है। मॉन्स्टर को देख के नोवेला को यहाँ पे जो है काफी डर लग रहा होता है और इसके मन में यहाँ पे भागो भागो की आवाज जो है सुनाई देने लग जाती है और ये जो होती है अपने पास्ट को याद करने लग जाती है, कैसे एक लड़की यहाँ पे इसको भागने के लिए बोल रही थी, लेकिन तभी मॉन्स्टर आता है और यहाँ पे उस लड़की को खा जाता है। जिसके बाद नोवेला बोलती है कि मेरी तलवार लो और यहाँ पे जो है इसको मार डालो। दोस्तों अब जो वीडियो होती है वो यहीं पे खत्म होती है। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज comment कीजिएगा। चलिए ठीक है, मिलता हूँ आपको अगले एपिसोड के अंदर। जब तक के लिए बाय बाय।